दोस्तों आज की ये वीडियो बॉयज़ एंड गर्ल्स सबके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट और ख़ास होने वाली है, क्योंकि मुझे बहुत से ऐसे कमेंट आते हैं कि मैडम हमारे रिलेशन में पहले तो बहुत ज़्यादा प्यार था, लेकिन अभी प्यार बिल्कुल ही नहीं है, बहुत ज़्यादा कम हो गया है, तो इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करें। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी कि एक्चुअल में क्यों लव रिलेशन में प्यार ख़त्म हो जाता है और क्यों प्यार बहुत ही ज़्यादा कम होते होते एकदम ही ख़त्म हो जाता है। तो इसे जानने के लिए वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। मैं आज आपको टोटल आठ कारण बताऊंगी और उसके साथ ही इसका सॉल्यूशन भी बताते जाऊंगी, ठीक है। तो आठ ही कारण बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ज़रा ध्यान से इसको सुन लीजिए, फिर आप अपने लव लाइफ में इसको फाइंड करना कि कौन सा वाला प्रॉब्लम आप दोनों में हो रहा है, इस वजह से जो है प्यार कम हो रहा है। तो इसको आप अगर ठीक करोगे तो आप दोनों में जो है ना प्यार फिर से पहले जैसा वापस आ जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहला जो पॉइंट है दोस्तों ये है, देखिए कभी-कभी होता है ना प्यार बहुत सालों तक चलता है, जैसे पाँच साल हो गया, दस साल हो गया, तो उसके बाद क्या होता है ना ऑटोमेटिकली रिलेशनशिप थोड़ा सा ख़राब डाउन होने लगता है, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है तब रिलेशनशिप में वो वाला स्पार्क जिसे कहते हैं वो ख़त्म हो जाता है और रिलेशनशिप थोड़ा सा बोरिंग टाइप होने लगता है। इसी वजह से क्या होता है, अगर ज़्यादा टाइम हो जाता है तो भी प्यार अपने आप ख़त्म होने लगता है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? तो इसका सॉल्यूशन है दोस्तों कुछ डिफरेंट ट्राई करो। मतलब कि ये बहुत ज़्यादा टाइम तक आप जिस तरह से अपने पार्टनर के साथ पेश आ रहे हो, आप दोनों के रिलेशनशिप जिस ट्रैक में चल रहा है उससे कुछ अलग करो, कुछ नया करो, ताकि रिलेशनशिप फिर से वो वाला स्पार्क ढूंढ पाए और वैसा ही मतलब एक नयापन आ जाए। तो जैसे ही एक नयापन आ जाएगा तो वैसे ये बोरिंगनेस, तो ये ऊब थोड़ा सा ख़त्म हो जाएगा। तो इससे क्या होगा, आप दोनों में फिर से पहले जैसा प्यार होने का जो संभावना है ना वो बढ़ जाएगा। दूसरे पॉइंट में आ जाते हैं। दूसरा पॉइंट है दोस्तों, आप पहले से डाउन हो जाते हो। मतलब कि डाउन मतलब आपके लुक्स, मान लो आप बहुत ही ज़्यादा स्लिम थे, सुंदर थे, अभी आप मोटे हो गए हो, या फिर आप पहले बहुत ही स्टाइलिश थे, अभी आप उतना ज़्यादा स्टाइल वगैरह नहीं करते हो। इस तरह से आपका जो लुक प्यार शुरू होने के टाइम पे था, अभी आपका जो लुक्स है वो डाउन हो गया है। सेम वे में बस आपका ही नहीं, हो सकता है कि आपका पार्टनर का लुक्स भी थोड़ा सा डाउन हो गया है, इस वजह से आपका Interest भी उनमें से कम हो रहा है।
या फिर अगर आपका लुक डाउन हो गया है तो उनका Interest जो है ना कम हो रहा है, तो इस वजह से भी प्यार कम हो जाता है, ठीक है। और ये हम समझ नहीं पाते हैं, बिल्कुल सबकॉन्शियसली होता है, क्योंकि हम सबको पसंद होता है हम सुंदर चीज़ देखें कि हम सुंदर चीज़ों की तरफ अट्रैक्ट ज़्यादा होते हैं। लेकिन जैसे ही रिलेशनशिप में आ जाते हैं वैसे लोग अपने लुक्स को लेके सोचना बंद कर देते हैं और इस वजह से क्या होता है, सबकॉन्शियसली धीरे धीरे आप दोनों के प्यार में जो Interest है, जो अट्रैक्शन है, वो धीरे धीरे कम होते होते ख़त्म हो जाता है। तो अगर ऐसा हो रहा है तो आप क्या करो, फिर से अपने लुक्स पे काम करो, थोड़ा सा डाइट करो, एक्सरसाइज पहले जैसा आप अपने आप को सही रखने के लिए करते थे वैसा आप करो, फिर से देखना से पहले था वो वाला Interest फिर से वापस आ जाएगा। तो तीन नंबर का कारण है दोस्तों, मान लो आपके पास पहले जब आप दोनों के प्यार शुरू हुआ था पैसा बहुत ज़्यादा था, मे बी आप कोई बिज़नेस करते थे या फिर कोई जॉब करते थे, तो इस वजह से आपके पास इनफ पैसा था, काफ़ी पैसा था। लेकिन अभी क्या हुआ है ना, डाउन हो गया है। किसी भी कारण से आपकी जॉब चली गई हो, आपकी बिज़नेस डाउन हो गया हो, या फिर लॉकडाउन कोरोना के चलते आपकी जो है ना बिज़नेस में घाटा चल रहा हो, कुछ भी करके आपका जो पैसा कोड़ी डाउन हो गया है, तो ये भी एक बहुत बड़ी रीज़न हो सकता है। इसको लोग हल्के में लेते हैं कि पैसा सब कुछ नहीं होता है, प्यार में पैसा नहीं देखा जाता है, लेकिन पैसा एक इम्पोर्टेंस रखता है रिलेशनशिप में भी, ठीक है। अगर कोई लड़की आपको पसंद कर रहा है तो आप भिखारी हो या फिर आप करोड़पति हो, ये चीज़ एक मायने रखता है, ठीक है। अब भिखारी या फिर करोड़पति है तो बहुत ज़्यादा हाई और डाउन लेवल तक मैं बताई जस्ट एग्जांपल के तौर पे, लेकिन आप अमीर हो या नहीं, या फिर आपके पास इनफ पैसा है या नहीं, एटलीस्ट दोनों की जो रिलेशन है उसको अच्छे से चलाने के लिए तो ये बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो अगर मान लो आपकी पैसे जो है ना वो डाउन हो गया है तो भी रिलेशनशिप में दरार आ सकता है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, आप थोड़ा सा रिलेशनशिप से नज़र जो है ना हटा के अपने काम की तरफ फोकस करो, अपने काम को ज़्यादा ध्यान से करो, कुछ भी कर रहे हो उस पर ज़्यादा फोकस करो, क्योंकि आपकी जो है ना सक्सेस आपके लिए सबसे बड़ी वरदान हो जाएगा, ठीक है। अगर आप सक्सेसफुल होगे, आपके रिलेशनशिप को लेके आपको मतलब सोचने की ज़रूरत नहीं होगी, सभी आपके पीछे आएंगे, ठीक है। तो आपका मेन फोकस हमेशा करियर पे, हमेशा सक्सेस की तरफ होना चाहिए। चौथी कारण पे आ जाते हैं, आपकी जो बिहेवियर है वो पहले मान लो बहुत ही अच्छा था, आप बहुत ही पोलाइटली बहुत ही प्यार से बात करते थे, अभी आपकी बिहेवियर जो है ना रूड हो गया है, चाहे किसी भी रीज़न से। मैं रीज़न पे नहीं जाऊंगी क्योंकि बहुत से रीज़न्स हो सकता है जिस वजह से आपका बिहेवियर रूड हो सकता है। मान लो आपका मूड स्विंग हो रहा है, इस वजह से आप बिहेवियर ख़राब कर रहे हो, या फिर आपकी जो है ना बिज़नेस पे घाटा चल रहा है, या फिर घर में कुछ लड़ाई हो गई मम्मी पापा से, इस वजह से आप अपने पार्टनर के साथ ख़राब बर्ताव कर रहे हो, चाहे कुछ भी रीज़न हो, लेकिन आप जो बिहेवियर कर रहे हो वो अगर आप अपने पार्टनर के साथ अच्छा बिहेवियर नहीं करोगे, सही नहीं करोगे, तो उनके मन से आपके प्रति जो प्यार और रिस्पेक्ट है ऑटोमेटिकली कम होने लगेगा। क्योंकि दोस्तों हम सबको पसंद होता है कि सामने वाला हमारे साथ थोड़ा सा प्यार से, थोड़ा सा रिस्पेक्ट से पेश आए, और वो चीज़ जब हमें नहीं मिलता है तब हमें उस इंसान के प्रति Interest ख़त्म हो जाता है। इसका सॉल्यूशन क्या है? अपने बिहेवियर की तरफ फोकस करो। क्या पहले आपकी बिहेवियर अच्छा था, अभी ख़राब हो गया है, तो उस पर फोकस करो और अपने बिहेवियर को अच्छा करने की कोशिश करो। अगर आप सामने वाले के साथ बिहेवियर अच्छा करोगे ना तो कुछ भी हो जाए वो आपके साथ दिल से एक कनेक्शन महसूस करेंगे और ये आपके रिश्ते के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा और सही होगा। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट में आ जाते हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट है दोस्तों ये है फाइव नंबर पॉइंट। इससे पहले वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो सर फाइव नंबर पॉइंट ये है, आप पहले से ज़्यादा आलसी हो गए हो। मतलब कि पहले आपको काम करने का जो एक चाह था, एक इच्छा था, या फिर पढ़ाई लिखाई में बहुत ज़्यादा मन देते थे, लेकिन अब क्या हो गया ना, अब आप आलसी हो गए। ना तो आपका पढ़ाई में मन है, ना तो आपका जॉब में मन है, ना तो आपका काम में मन है, तो सारी चीज़ में आप थोड़ा सा सुस्त हो गए हो। तो इस वजह से भी पार्टनर का Interest ख़त्म हो जाता है। दोस्तों ये बहुत ही डीप साइकोलॉजिकल पॉइंट है, इसको हल्के में मत लेना कि आलसी हो गए हैं इससे क्या हो गया। ये साइकोलॉजिकली बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालता है। जो इंसान अपने आप को फिट रखने की हमेशा कोशिश करते हैं या फिर जो बहुत ही ज़्यादा चुस्त होते हैं, बहुत ही ज़्यादा फिट होते हैं, उनके तरफ सबकी Interest जो है ना ज़्यादा होता है, सबकी अट्रैक्शन ज़्यादा होता है। तो अगर आप बहुत ही ज़्यादा आलसी हो गए हो तो इस चीज़ को थोड़ा सा रिकवर करने की कोशिश करो। थोड़ा सा अपना जो काम है, अपना जो फिटनेस के लिए जो केयर है उसके प्रति आप थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दो, अपने आप को थोड़ा सा सुस्त से चुस्त बनाओ, इससे आपके रिलेशन में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। करके देख लीजिए, आपको रिजल्ट तभी दिखने को मिल जाएगा। सिक्स नंबर पॉइंट में आ जाते हैं कि आप उन्हें प्यार नहीं करते हो। अब ये सुन के आपको अजीब लग रहा होगा कि ये वाला क्या बात होगी। दोस्तों ये ऐसी बात होगी कि आपको लग रहा है कि प्यार ख़त्म हो गया है, लेकिन एक्चुअली आप अपने अंदर देखोगे तो आप खुद उस बंदे से प्यार नहीं कर पा रहे हो, चाहे किसी भी वजह से हो। जब जो भी मैं पॉइंट अभी तक बताई, इस पॉइंट्स में भी कुछ एक हो सकता है कि आपके मन से वो बिल्कुल चला गया है, मतलब आपके मन में उसका कोई भी जगह नहीं है और आप उनको दिल से नहीं मान पा रहे हो किसी भी कारण। बस आपका रिलेशन जो है वो तो चल रहा है बैलगाड़ी की तरह, लेकिन आप अंदर से उसको प्यार नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। टू बी ऑनेस्ट हो जाओ अपने आप से और पूछो कि मैं सच में उससे दिल से प्यार करता हूँ या फिर करती हूँ। अगर आप अपने दिल से सामने वाले को बहुत ज़्यादा प्यार करोगे ना, तो फिर से ये चीज़ फिर से पहले जैसा जो है ना रिकवर हो जाएगा। तो कोशिश करो, अगर आपका जो है ना उनके प्रति प्यार कम हो गया है, ख़त्म हो गया है, तो उसको ठीक करने की कोशिश करो। सोचो कि उसके साथ आपने कितना अच्छा पल बिताया हो या फिर वो इंसान आपके लिए कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये सब चीज़ें सोचो और उसके प्रति जो है ना मन में प्यार जगाने की कोशिश करो। अगर आप फिर से पहले जैसा अनकंडीशनल लव दिल से करने लगोगे ना, ऑटोमेटिकली रिश्ता बहुत ज़्यादा सही हो जाएगा। चलिए सात नंबर पॉइंट में आ जाते हैं। तो आपकी कोई गलती हो गई है, ठीक है, मान लो आप किसी लड़की से बात कर रहे हो, उसने देख लिया, या फिर आप किसी लड़के के साथ चैट कर रहे हो, उसने देख लिया, तो ये होगी आपकी कोई गलती। और इस गलती के चलते क्या हो गया, सामने वाले के मन में एक शक पैदा हो गया, सामने वाले तो धोखेबाज है, ठीक है। तो ये जो शक पैदा हो गया ना, इस वजह से भी धीरे धीरे क्या होता है ना, प्यार कम होते होते ख़त्म हो जाता है। तो ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, थोड़ा सा फाइंड आउट करो कि आपको क्या ऐसा कोई गलती क्या आपसे हुई है। अगर हुई है तो उसको आप पार्टनर के साथ जो है ना सामना सामने बैठ के थोड़ा सा डिस्कस करो और इस चीज़ को जो है ना शॉर्ट आउट करने की कोशिश करो। अगर इस चीज़ को लेके उनके मन में शक का कीड़ा जो है ना बढ़ते बढ़ते बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, तो आपके रिलेशनशिप एकदम तोड़ देगा। ये जो शक का कीड़ा होता है ना, बहुत ही गंदा होता है, रिलेशनशिप को ख़त्म कर देता है, नष्ट कर देता है, नष्ट कर देता है। तो आप एक बार सोच लो कि ऐसा कोई गलती क्या आपके साथ हुआ है, आप ऐसा कोई गलती करते हुए पकड़े गए हो, तो इसको फिर से एक बार आप डिस्कस करके शॉर्ट आउट कर लो और ऐसा कुछ करो ताकि सामने वाले के मन से बिल्कुल ही शक गायब हो जाए, नहीं तो ये आपके रिलेशनशिप के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। आठ नंबर पॉइंट में आ जाते हैं, सबसे लास्ट पॉइंट और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट। इससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी कर लो, और अगर आप मेरे से डायरेक्ट कॉल पे बात करना चाहते हो तो कॉल मी फॉर एप्लीकेशन के थ्रू आप मुझसे डायरेक्ट कॉल पे बात कर सकते हो। दोस्तों चलिए लास्ट पॉइंट जान लेते हैं। लास्ट पॉइंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ये है दोस्तों, आप वादे नहीं निभाते हो। मतलब आप अपने पार्टनर को कुछ भी वादे करते हो लेकिन आप एंड तक उसको सक्सेसफुली नहीं निभाते हो। और ये अगर आप एक दो बार करोगे तो चलेगा, लेकिन ऐसा अगर आपके नेचर ही है कि आप कुछ बोलते हो लेकिन उसको कंप्लीट नहीं करते हो, आप कुछ उनको वादे करते हो और उसको नहीं निभाते हो, तो ये बहुत ही लॉन्ग टर्म के लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है। सामने वाला आपको बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगा, भरोसा नहीं करेगा और आपके ऊपर से उनका जो ट्रस्ट है ना वो ख़त्म हो जाएगा कि इसका तो कोई बात की वैल्यू नहीं है, कुछ भी ये कंप्लीट नहीं करता है, कुछ भी ये कंप्लीट नहीं करती है, ठीक है। कुछ भी हो, अगर आप सामने वाले को कोई भी वादे करते हो तो हमेशा कोशिश करना वो वादे निभाने के लिए। अगर आप नहीं निभाओगे और ये आपकी आदत बन जाएगा तो ऑटोमेटिकली आपका जो प्यार है ना वो ख़त्म हो जाएगा और सामने वाला आपको कभी भी रेस्पेक्ट नहीं करेंगे। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।